आपके साथ निकिता कश्या बुलिटिन के शुरुआत करते हैं स्यम्मु पेश बगेल की महत्वकान्श योजना रीपा आज प्रंदीश में नए आयाम कर रही है आपको बताने कि रीपा से महिलाओ और यूबाओ को रोज़गार के साधन उपलब्द हो रहे हैं जिस सोच के साथ स्यम्मे इस योजना को शुरू किया था उसी लक्षा के तरफ योजना के कदम लगाता आप बढ़ते जाना है विलास्पुर में भी लोगों को इससे लाब मिल रहा है इसे पर देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट प्रदेश में भुपेश सरकार लोगों के जीवन में सुधार और प्रदेश के विकास के लिए नएने कदम उठा रही है कई योजना भी चला रही है इनहीं में से एक योजना है रीपा यानी रूरल इंडस्ट्रियल पार्क इसी योजना से सुबे की मुख्या भुपेश बगेल की पहल पर ग्रामिन परिवारों को रोजगार और आयक के साधन उपलब कराए जा रहे है गाउं के गोठानों को रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के रूप में विक्सित किया जा रहा है यहां विभिन आजीवी का मूलक गतिविध्या संचारित की जा रही है योजना के तहट प्रतम चरण में प्रतेइक विकास खंड में दो गोठानों का चैन किया गया है जिसमें अलग-अलग शेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्त कराये जा रहा है बिलासपूर में भी रीपा के तहट गोठान लगाये हुए है पहले हमारी टीम पाउंची पोहा प्रोडक्शन यूनिट महिलाओ को काम और लाब दोनों मिल रहा है महिलाओ का कहना है कि अब खेती के साथ साथ यहां काम करके उन्हें कुछ पैसों का लाब हो जाता है जिससे घर का गुजारा और भी आसान हो जाता है अब पहली हमारी पहुँ ज्यादा दिक्कत रिसे साबर बच्चा मनला पढ़ाई करेगा इती गुदा खाम के तरोड़ जास सम्मू मजूरे हैं तबढ़ी है दे गोबाद खात लचाले हैं धीरे धीरे कुखरी राखें दाना पानी देहे आज़ाई तहां हमारी आगे बढ पहली के जिंदगी मा अब अभी के मा काम तरा है अब हर चीजबा हमारी थोड़ा दिक्कत रातरी से काम रुताबे रोजगार बेठे रहे हैं अब यमा काम मिल गेता है लोग रीपा पर भरोसा करके यहां से सामान भी खरीते हैं क्योंकि यहां सामान उत्तम क्वालिक्टी का मिलता है यहां काम करने वाले करमचारी से बात की गई और जाना के किस तरह से वे बोहत तयार करते हैं जिसे ग्राह को तक पहुचा कर कमाई की जाती है और जिसका अलाब ग्रामीर महिलाव को मिलता है पहुचा करते हैं करनें कि यहां भूच करने के बाफंद üzौन writer कुम आ जार होज के वींड गाहें – सब्सक्राओ करने निम्क नियात। फिसन सब्सक्राख को आपगे blossom आपके पहां भता है यहां कि पानिको यहां कि ली डुगा सब्सक्राइए रीपा के तहत मशली पालन का कार्य भी किया जाता है हमारी टीम ने जब मशली पालन के कार्य को जाना चाहा तो वहां करमचारी ने बताया कि तालाब का कार्य चल रहा है जो अपने आखिरी चरण में है जिसे मशली पालन के लिए जल्द चालू किया जाएगा यह अभी कम्प्रीट हो गया है लगबख छोड़ा बस काम मचा है यहां से बांदनेगा फिर वह तो गड़्दा होई गया है और यहां बोर्वेल से भी पानी भरके तिर उसमें मचली पालन का काम करेंगे यह जो काम है क्या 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 है यहां पर इसना पुरा काम मरें कि पुरा पैरो अपी खतम हो गया तो भी आशारा नहीं क्या है क्या क्या पिर्गेृ बढ़न कर दो आख दो कि अधी कावानी जाला डिनी आथी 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 चीख़ू ऐसी जाभ तो कशेख चाह थेख़ू अब तुमान भूता करेबरा हो की सवयसात समूख किया भास अब टतकल है तुमान चुमान सवयसातर समूख करेगे जिघ्द आपके जिघ्द है कि तो कौन समुखे है जयां वाम का अबूता है समझा अधितो मैं हम अधितन पंचाइशा था जाओ वहां पर काम निच रहे तो वहां के तहर मैं सिम्हंदा लेकर काम चालो करें कि अधितन कम अधितन नका बूता मिली हां कई ने क्षादा है। क्षादा lease कि हुआ है। ई तो मई ममाझे आ है.... नहीं और द्यात नहीं। जोसे नहीं कियो है। जोसे नहीं है। नहीं हम जोए जाए। तन्जा कर दर जाता है? जाता है, अभी कोछो नहीं हम पहर जाता है। मैं आपटाने है। केसे कोण भी ओर है। कोण हैं बता हैं? नहीं है अपन वर्जिसे करें, हम ठीक जाबध तर बोलाके सुष्ट च्शीद काम चैता है। हमारी टीम ग्राम पंचाय सेलर भी पहुंची जहां महिलाओं के स्वन सहता समोह की तरफ से गोबर से पेंट बनाया जाता है करके चाल सिनहारी नर्वा घुर्वा गौठान में हम खड़े हैं जिसको आदर्स गौठान का नाम दिया गया है यहां पे गईयों का गोबर से पेंट बनाना महिला सहायता समू का जो भी काम है वह हम आपको दिखा रहें कि वह कैसे अपनी जीवी का चला सकते हैं गौठान के उन महिलाओं से भी बात चुत की गई जो गोबर से पेंट बनाने का कार्या करती हैं महिलाओं का कहना है कि उन्हें खुशी है कि वे अपने घरों के लिए कुछ कमाई कर पा रही है इसके लिए महिलाओं ने सियम भुपेश भगेल का आभार भी जताया कि अधिरा आट हमारा बहुत आच्छा लागिते कि अलेली थी आपकर इन वहलाओं कर जिन्दगी लाँ पेंटींमा कड़े हां बदू नहीं हमने तान ना दान याओं हम ना बहुत हम अधान बहुत पर्दाइक है अपन के जिन्दगी लाँ पेंटीं मार खड़े हैं तो वही योजना के अधिकारी से भी हमारी टीम ने बात चीत की, उन्होंने योजना के बारे में विस्तार से जानकारी थी मैं हूं दवितार पाइग्वार है अधिकारी से और हम है आज जनपत पंचायत वंदी के आधर सब्सक्राम अफ्रीद में जहां और महात्मा गांदी अधिक पार्ट के तहत रिपा पोजेट से प्राक्रितिक गोवर प्रेंट निमार किया जा रहा है तो आए इसके बारे में ह मैं भी कासी सारट कारी के पर पर दिन पर पंचायत वंदी विकारी रहत हूं और में इनरेलम युजिनल का प्राहरी अधिकारी हूं सर बताएं कि मतलब जो बिहान है, बिहान होता क्या है? बिहान का अर्थारज सवेरा होता है, राश्टी ग्रामीर आजूदा मिशन, इसको नरेलम बोलते हैं, 36 गड़ में इसे विहान का रूप दिया गया है, बिहान का अर्थारज सवेरा, अंधतार को दूर कर देशे सुबा होता है, वैसी हम मजलाओं के लिए एक नया सवेरा ला ही कर रहे हैं, बिहान में सीफ महिला समु को समित करते हैं, और महिलाएं जो में बच्छत करने में हम भूभी का लिए है, वे अपना मासित बच्छत करते हैं, और स्वयम का एक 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 रिकांट होता है, जिसके मार्जम से वे अपना स्वयम करिशाइट करते हैं, जामिर आजियुका मिशन योजना के सब जनपत पंशयत बंभी अंतरगत अभी वर्तमान में लगवग 17,000 साथा समू को गठन किया गया है, जिसमें लगवग 19,000 महिलाएं जूड़ी हुई हैं, हम महिला का साथा समू को गठन के लिए बाहर से CRP राउन लाते हैं, वे प्रक् जिछर दिया जाता है, महिला साथा समू को अनुदार रसी के लूप में 15,000 रुपए रिवालिक फंड दिया जाता है, और 6,000 रुपए का CIF, समूदाइक निवेसर रसी भी दिया जाता है, इसके अतरिक तकम ज्याजज़त पर इहें बैंक से लोन दिलाए जाता है, शर बा उद्या से ग्रामिट सेत्र में इसे क्यों लाया गया है? सर, आज हम बंबेन लीके जनपत पंचायत अफ्रीद में है, तो यहाँ पर जो रिपा बना है, रिपा में क्या-क्या अभी कारेक्स चल रहा है और महिलाओं को किस प्रकास से उधार मिलरेस पर बताएंगे? सर, आज हम बंबेन लीके जनपत प्रकास से अभी क्या अभी क्या अंतर है? अब बहुता है, जो परियावरण के लिए खित नहीं जाता है, और यह जो में इको है, परियावरण के लिए अनुपुलीत है पहले के पिच्छा पिच्छा देखिया तो बतलब ग्रामिट जो प्रवेस है महिलाओं की, आप पहले और आप में क्या परवर्तन आई है? सर पहले की बात करें तो आपके ग्राम पंचत अफ्रीद में, गोबर की खरीदी और शाद इसाद में गोबर पेंड बने जारी जिसके बार मताइंगे? पहले गोबर की खरीदी खरीदी पोथार में वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए के अधा रखा अभी अध्योगीक रूप में रिपा चंतरगत लाया गया है, गोबर खरीदी कर इसको प्राकटिक पेंड को रूप दिया जा रहा है भी अभी तक कितना इसमें से विक्री हो गया है, अभी तक अप्रीज में रिपा योग लंतरगत खुल 8400 पागन हुआ है, जिसमें से 400050 पीटा विक्री हो चुता है, जिसका रास्ती जारा वाट उन्तालीत हजार साथ सुपचित रूप है, और भी हंडारार के रूप में चार 4393 लीटर सेस है, जो लगवोट साथी 11 लाको पैका रासी है, खापित ग्रामिड उद्योगिक केंद्रों में काम करने वाली महिलाओ, ग्रामिड युवा उद्यमियों के सपनों को एक नया आया मिल रहा है, सरकार किस महतोकांशी योजना से न जिर्व ग्रामिडों के खबरे लगाता अब आने रहेंगे फिलालुक ने छोटे से ब्रेक के लिए बदली है व्यवस्था, बहतर हुए है हालाद, जब किसानों को मिला सरकार का साथ, चटीस गड़ में जब हुआ किसानों के साथ नया आये, तो उन्नत होई क्रिशी और बढ़ी किसानों की आये चटीस गड़ में क्रिशी को मिला है नया जीवन, जिससे क्रिशी हो रही है उन्नत, और सम्रद्ध हो रहा है किसान, पर ये सब कुछ ऐसे ही नहीं हुआ है, इसकी नीव रखी गई थी 21 मई 2020 में, जब एक किसान मुख्यमंत्री ने किसानों के दर्द को समझते हुए, प्रदेश में राजीव गांधी किसान नया योजना की शुरबात की थी, किसानों को अधिक फसल उत्पादन के लिए प्रोटसाहन और फसल की सही कीमत मिले, इसके इसके लिए शुरू हुआ नयाय का सिलसला, आज प्रदेश में क्रिशी के बढ़ते रखबे और किसानों की संख्या देखकर निश्चित तोर पर कहा जा सकता है, वाकई नयाय तो मिला है, जरकार बनते ही, किसानों की रंड माफी की, राजीव गांधी किसान नयाय योजना से किसानों को सशक्त बनाया, समर्थन मूल ये 2500 रुपए प्रती मिंठल किया, समर्ध्र खेती, हुशाल किसान, चत्तीजगण की ये है पहचान चत्तीजगण में घुरवाले बनत है वर्मी खाद, चारो मूड़ा होवत है जैविक खेती की बाद सुराजी गाउं योजना अंतरगत घुरवा विकास कारिकरम के तहट, अब तक प्रदेश में हजारों की संख्या में वर्मी चाके, गौठानों में बनाय जा चुके है जिससे लाखों क्विंटल जैविक खाद का उत्पादन किया जा चुका है वर्मी खाद उत्पादन से प्रदेश के किसानों को केमिकल युक्त महेंगे खादों के इस्तमाल से मुक्ती विली है गौरवा ने बडली लोगों के जीवन की तस्वीर रोजगार स्रिजन से हो रहा ग्रामिन अंचलों का विकास क्योंकि विकास और समृद्धी की दृष्टी बनी है सब पर हमें भरोसा है न्याय पर बाड़ी विकास कारिक्रम सब भो घर मा बाड़ी है सब भो घर मा भलत है सब जी भाजी को पोशन लव मात देवत है चतीस गड़ एदारी प्रदेश में ग्रामिन के घरों से लगी भूमी में तीन लाग से अधिक व्यक्तिगत बाड़ियों को विक्सित किया गया है एकता समू के सभी दीदी लोग सामुदा इक बाड़ी में सब जी का कार्या कर रहे हैं और 18 आंगनवाडी केंदरा में अभी सब जी दिये जा रहे हैं उसमें से हम लोग को आमदानी 30,000 मिला है इस योजना के आने से हमें रोजगार मिली है इस रोजगार के लिए मुख्या मंतरी जी को बहुत बहुत धन्यावाड क्योंकि विकास और समृत्थी की दृष्टी बनी है सब पर हमें भरोसा है न्याई पर व्रिक्षा रोपन प्रोचसाहन योजना से हर्याली के साथ बढ़ेगी आए राजीर किशान योजना अंतरगत जो आई है योजना अगर हम धान के फचल के अलावाद दूसरे फचल लगाएंगे तूसे केकड में क्या है सरकार दस जार उपए दे रहे हैं फिर प्लस हम लोगों को फल भी मिलेगा इससे हमको गया है दुगनप फाइदा मिलेगा हम लोगों को अच्छा है ये योजना सभी क्या है किसानों को लाब लेना चीए राजीर कांधी भूमीहीन क्रिशी मजदूर न्या योजना से मिल रहा है चत्तीस गड़ के भूमीहीन वर्ग को लिया है हमर कगा हा हमर गरीब आद्मी बार सलेना साथ हजार देवा थे तो हमर उपईशा हा वो फिष्ट में निकाल खंते हमर बन के काम आजे थे अब घर बैठे बनेगा राशन कार्ड एक फोन पर टोलत्री नंबर 14545 पर अपना अपॉइंट्मेंट बुक करें तैस समय पर मितान आपके दरवाजी पर होगा राज्य के 14 नगरी निकायों में मितान द्वारा सिर्फ राशन कार्ड ही नहीं बलकि इसके साथ-साथ जन्य, मिर्टिय प्रमानपत्र, आय, जाती, निवास प्रमानपत्र सहित 15 तरह के दस्तावेज बनाई जा रहे हैं दस्तावेज बनेंगे घर बैठें, क्योंकि हमें है भरोसा नियाई पार पैथोलाजी और दवाओं की सुविधा के साथ अस्पतार अब शहरी स्लम शितर तक पहुँच रहा है मोबाइल मेडिकल यूनिट के जरिये लोगों को निशुलक जाच वो उपचार सुविधा प्रदान की जा रही है एक जुलाई से 30 नए मोबाइल मेडिकल शुरू कर शहरी स्लम स्वास्ति योजना का विस्तार किया गया है सुविधाओं का हुआ विस्तार इसलिए भरोसा है न्याई पार अगर जरूरी दवाइस सस्ती हो तो उपचार का खर्च बोज नहीं लगता 36 गड़ के 179 नगर्य निकायों में संचालित 195 श्री धनवंतरी जनरिक वेडिकल स्टोर्स में 229 तरह की जनरिक दवाईयां 50 से 70 प्रतिशत तक की छूट पर उपलब्द है एपरेल 2023 तक के स्थेपी में 53 लाग से अधिक नागरिकों की 96 करोड उपए से अधिक की बचट हुई है बचट से बढ़ी उम्मीदें क्योंकि हमें है भारोसा नियाई पार बेके बाद फिर से स्वागत है आपका बढ़ते हैं खबरों के और विलासपुर जिले के तकतपुर विधान सभा में कांगर्स ने संकल पर शिविर का आयोजन किया और उसमें सेम बूपेश बगेल ने शिरकत भी किए वहीं आपका बताते हैं सेम बूपेश बगेल की उपस्तिते में बूत प्रभारी सेक्टर प्रभारी जोन प्रभारी समित और विसुस्टर कांगर्स के निताओ ने भी आने वाले चुनावों के बारे में स्वनकल पलिया इस अफसर प्रभा मुख्यरूब से विधाई का रश्मी सेंगर जगर सेंगर मकर और संतोष कोशिक मीनू सुमांत यादव भी उपस्तित रहे तकत पुर्विधास दवा में आज संकल सुवीर ताहिजन और महुत उस्ता हमारे कारकाताओं में सास्यों में अभी जो तकाल में जो परहती मैंने हैं कि एसी सेल के ख़दान को अडानी को दिया गया है गारे पेल्मा को अब वह खुद एमडियों मना के उसको दे रही है उसे पकास एंडियों बनाके अडानी को दिया है तो यह इसका विरोत बस्तर के लोगों नहीं किया है और वह और जारू को मुद्दा बनाकर कांगरे जिए अब यह एक चिंभारती जम्ता पार्टी से कुछना जाता हूं कि जितने ख़दान अडानीक दिया जा रहा है उसको समर्थन करते हैं विरोत करते हैं कुलालस मुलिटिन में इतना ही खबरों के और बेजानकारी के लिए बने रहे हैं आर साथ नमस्कार